दोस्तों, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel logical talk में। दोस्तों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आज की वीडियो में मैं आपके सामने जो प्रोडक्ट लेकर आई हूँ उसका नाम है डेरीफाइलिन, जो कि एक इंजेक्शन है। इटोफाइलिन और थियोफाइलिन का ये इंजेक्शन है। ये जो डेरीफाइलिन इंजेक्शन है, इसका इस्तेमाल अस्थमा को ठीक करने के लिए, साथ ही साथ क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर, ये एक तरीके का लंग का फेफड़े का डिसऑर्डर होता है जिसमें जो हवा का पैसेज होता है लंग्स में वो नहीं हो पाता है, ब्लॉक हो जाता है और सांस अच्छे से इंसान नहीं ले पाता है। जो फ्लो ऑफ एयर है वो लंग्स में ब्लॉक हो जाता है। ये जो इंजेक्शन है ये मसल्स को रिलैक्स करती है और जो हवा का पैसेज है उसको पास होने में, उसको अंदर बाहर होने में मदद करती है। साथ ही साथ सांस सांस लेने में जो कठिनाई होती है, जो प्रॉब्लम होती है, ये उसको ठीक करती है। इसकी जो इंग्रेडिएंट है वो दो है, जिसमें एक है इटोफाइलिन, दूसरा है थियोफाइलिन, जिसमें इटोफाइलिन की मात्रा 84.7 mg और थियोफाइलिन इसमें 50 mg इसमें मिला हुआ है। जी हाँ दोस्तों, ये जो आपका दोनों कंबाइंड मेडिसिन का ये इंजेक्शन है, ये अस्थमा को ठीक करने में इस्तेमाल होता है। ये डेरीफाइलिन इंजेक्शन आपको अपने doctor की सलाह के अनुसार लेना है या किसी नर्स की देख रेख में आपको इसका इस्तेमाल करना है। ये जाइडस हेल्थ केयर कंपनी का प्रोडक्ट है। कितनी डोज इंजेक्शन की देनी है, कितनी बार देना है, किस तरह है, ये सारी चीज़ें आपका doctor डिसाइड करेगा। इसीलिए अपने doctor की सलाह के अनुसार ही इसका इस्तेमाल करें और जब भी इस्तेमाल करें दोस्तों, पूरा कोर्स कंप्लीट करने के बाद ही doctor की सलाह के अनुसार बंद करें ट्रीटमेंट। अगर आप ट्रीटमेंट को बीच में अचानक से रोक देते हैं, अचानक बंद कर देते हैं, तो आपके सिम्टम्स जो हैं वो वापस आ सकते हैं और आपकी कंडीशन ख़राब भी हो सकती है। तो ध्यान रहे कि आपको इसका इस्तेमाल अपने doctor की सलाह के अनुसार करना है और उन्हीं के अनुसार इसका इस्तेमाल बंद भी करना है। जब इस दवा का इस्तेमाल आप करेंगे तो आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि मतली होना, उल्टी आना, पेट में ख़राबी होना, सर दर्द होना, थकान लगना, ये सारे टेम्परेरी हैं और धीरे धीरे चले जाते हैं। लेकिन अगर कोई साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा लंबे समय तक बना रहता है और नहीं जाता है तो उसके बारे में अपने doctor से consult करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं इटोफाइलिन 84.7 mg है और पर एम्प्यूल की मात्रा अलग दी हुई है, यानी कि एक एम्प्यूल में कितना है और टोटल दवाई में कितना, ये सारी चीज़ें इन्होंने डिस्क्राइब कर रखी है। ये अस्थमा को ठीक करता है, साथ ही साथ अस्थमा से बचाता भी है और ये chronic obstructive pulmonary disorder COPD, इसमें सांस लेने में कठिनाई होती है, उस प्रॉब्लम को भी ठीक करता है जो अस्थमा जैसी ही होती है। इसको जो एम्प्यूल कितने लोग रिजर्वायर में भी इसका इस्तेमाल कराते हैं। तो ये इंजेक्शन है, इसीलिए आपको इसको ख़ुद से बिल्कुल भी नहीं लेना है। अपने डॉक्टर, फार्मासिस्ट, नर्स के सलाह के अनुसार उनकी देख रेख में ही आपको इसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि आप खुद से करते हैं, डोज़ ऊपर नीचे है तो वो आपको नुकसान कर सकता है। और पर एम्प्यूल यानी एक एम्प्यूल की एमआरपी लगभग आठ रुपये के आसपास, एट पॉइंट समथिंग रुपए इसकी एमआरपी है। तो फ्रेंड, ये था हमारा आज का वीडियो इस डेरीफाइलिन इंजेक्शन पे। अगर वीडियो पसंद है तो इसको लाइक करें, शेयर करें। इससे कुछ सवाल करना चाहते हो, कुछ बताना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। आप में से जो लोग हमारे चैनल में पहली बार आए या अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, मैं जल्दी फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, Logical Talk देखते रहें। Good bye, take care.